राधे कृष्णा भक्तों, जय माता दी, हर हर महादेव। आज मैं फिर से आप सभी के समक्ष एक और वीडियो लेकर उपस्थित हुई हूँ। आज मैं आप सभी को बताने वाली हूँ कि भगवान पर जो हम फूल अर्पित करते हैं, उन फूलों को हमें कौन से समय में तोड़ना चाहिए। थोड़े से कुछ नियम है, उसको पालन करके अगर आप फूल को तोड़ते हैं और भगवान के ऊपर अर्पित करते हैं तो भगवान आपके उस फूल को जो है वो स्वीकार करते हैं। तो आइए जानकारी को बिल्कुल भी लंबा नहीं करते हुए शुरू करते हैं हम अपनी जानकारी। तो भक्तों, इस संसार में भगवान को हम बहुत सारी वस्तुएँ, सामग्री अर्पित करते हैं। उन्हीं में से एक महत्वपूर्ण जो वस्तु है, सामग्री है, वह है फूल। जी हाँ, हम अपने भगवान को दिनचर्या की पूजा में उन्हें फूल भी ज़रूर अर्पित करते हैं। और फूल के बारे में आप शायद ये कुछ नियम नहीं जानते हैं। अगर आप नहीं जानते हैं तो इस वीडियो को देखने के बाद वह आप वो नियम जान जाएंगे और उम्मीद करती हूँ कि आप सभी उसको जो है फॉलो भी करेंगे। तो सबसे पहली बात है, जो हम भगवान को फूल चढ़ाते हैं उसको आपको जब भी आप उसे तोड़कर लाएं तो आपको उसे धोना नहीं है। बिना धोए हुए फूल जो है भगवान को चढ़ाए जाते हैं। भगवान का कहना है कि भौरे के जूठे फूल को भगवान जो है स्वीकार करते हैं। और दूसरा है कि आपको फूल कब तोड़ना चाहिए भगवान को चढ़ाने के लिए, तो आपको जब भी फूल तोड़े आप ध्यान रखें कि आप स्नान से पहले यानी कि नहाने के पहले आपको फूल तोड़ना है। नहाने के बाद आप फूल ना तोड़ें, अन्यथा वह फूल भगवान द्वारा स्वीकार नहीं की जाती है। और तीसरी जो बात है कि फूल को कभी भी आप तोड़कर यानी टुकड़ों में तोड़कर, पंखुड़ी तोड़कर ऐसे ना चढ़ाएं। आप जब भी फूल अर्पित करें तो पूरी ही पूरी की पूरी फूल अर्पित करें। और जो चौथी बात है भक्तों, आपको भगवान को कभी भी बासी फूल अर्पित नहीं करनी चाहिए। आप फूल जो है एकदम ताज़ा तोड़कर ही भगवान को अर्पित करें। इस बात का आप विशेष करके ध्यान रखिए, क्योंकि आप यदि पूजा पाठ करते हैं और अगर आपको उसका फल ना मिले, पुण्य नहीं मिले, तो वह पूजा विफल मानी जाती है। वह समय दिया गया आपका जो है सही नहीं होता है। तो आप प्रयास करें कि आपसे जाने जानकर कोई गलती ना हो, अनजाने में कोई गलती होती है तो वह बात अलग होती है, वो माफ़ी के लायक होती है, लेकिन जानबूझ करके आप गलती अपनी पूजा में ना करें। तो इन बातों का विशेष तौर पे ध्यान रखें। तो उम्मीद करती हूँ आप सभी को आज की जानकारी बहुत अच्छी लगी होगी और आपके लिए काफ़ी उपयोगी भी रहा होगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय माता दी, हर हर महादेव, राधे राधे।